जय हिंद। ayodhya ram mandir को लेकर हमारे प्यारे भारत में चारों तरफ खुशियां ही खुशियां दिखाई दे रही हैं। अयोध्या में ram mandir के उद्घाटन और मंदिर से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो के माध्यम से कवर करूंगा, जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय श्री ram जरूर लिखें। तो आइए साथियों, शुरुआत करते हैं आज की शानदार क्लास के साथ। आज का पहला प्रश्न है, अयोध्या के ram mandir का निर्माण किस शैली पर किया जा रहा है? महत्वपूर्ण पॉइंट है साथियों आपके एग्जाम के लिए, तो आप सभी लोग इसको नोट करके चलेगा। अयोध्या का जो ram mandir है इसका निर्माण किस शैली पर किया जा रहा है? राइट आंसर है इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर बी, नागर शैली में साथियों इस मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। ram mandir का भूमि पूजन कब हुआ था? महत्वपूर्ण पॉइंट है साथियों, ram mandir का भूमि पूजन कब हुआ था? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी साथियों, सन 2020 में ram mandir की जो भूमि है इसका पूजन किया गया था। अयोध्या किस नदी के किनारे बसी है? महत्वपूर्ण पॉइंट है, कई बार एग्जाम में प्रश्न देखने को मिला है कि अयोध्या जो है साथियों किस नदी के किनारे बसी है। राइट आंसर है साथियों ऑप्शन नंबर ए, सरयू नदी के किनारे अयोध्या बसी हुई है। अयोध्या को अन्य किस नाम से जाना जाता है? महत्वपूर्ण पॉइंट है साथियों, अयोध्या को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी, ए और वी दोनों, यानी इसको पहले फैजाबाद भी कहा जा, जाता था, इसको साकेत के नाम से भी जानते थे। ठीक है, महत्वपूर्ण पॉइंट है ऑप्शन नंबर सी। ram mandir की ऊंचाई कितनी होगी? महत्वपूर्ण पॉइंट है साथियों, एग्जाम में आपसे पूछ लेगा एग्जामिनर कि ram mandir की ऊंचाई कितनी है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए साथियों। ठीक है, इसकी ऊंचाई 161 फीट है। महत्वपूर्ण पॉइंट है, ठीक है, 161 फीट ram mandir की ऊंचाई है। मंदिर की लंबाई अगर बात करें पूरब से पश्चिम तो 380 फीट साथियों इसकी लंबाई है और चौड़ाई 250 फीट, ऊंचाई 161 फीट है। ram mandir में कितने खंभे होंगे? महत्वपूर्ण पॉइंट है, इस तरह से इस मंदिर को डिजाइन किया जाएगा। ram mandir में खंभों की अगर बात करें तो इसमें साथियों 392 खंभे लगाए जाएंगे। ram mandir में कितने मंडप होंगे? महत्वपूर्ण पॉइंट है साथियों, ram mandir में कितने मंडप होंगे? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी साथियों, उसमें 5 मंडप बनाए जाएंगे, जिनके नाम साथियों अलग हैं: नृत्य मंडप, रंग मंडप, सभा मंडप, प्रार्थना मंडप व कीर्तन मंडप, कीर्तन मंडप। ठीक है, इसमें कितने, कुल इसमें 5 मंडप होंगे।
अयोध्या में ram mandir का निर्माण कौन करा रहा है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चंद्रकांत सोमपुरा। ठीक है, महत्वपूर्ण पॉइंट है ऑप्शन नंबर डी चंद्रकांत सोमपुरा साथियों इस मंदिर का निर्माण करा रहे हैं। ram mandir का निर्माण किसके द्वारा कराया जा रहा है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए साथियों श्री ram जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के द्वारा साथियों इस मंदिर का निर्माण कराया जा रहा है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा किस तिथि को होगी? महत्वपूर्ण पॉइंट है। ठीक है, रामलला की जो प्राण प्रतिष्ठा है साथियों किस तारीख को की जाएगी? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 22 जनवरी सन 2024 को साथियों इनकी प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का शुभ मुहूर्त कितने समय का होगा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी चौरासी सेकेंड का साथियों शुभ मुहूर्त का समय होगा। और ये साथियों फोटो है, आप देख लीजिएगा। ram mandir परिसर के चारों कोनों में क्या होगा? ram mandir परिसर के चार कोने हैं और उन चार कोनों में क्या बनाया जाएगा? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर इसमें चार मंदिर बनाए जाएंगे, छोटे छोटे चार मंदिर बनाए जाएंगे। ram mandir परिसर के चारों कोनों पर चार मंदिर होंगे, जिसमें सूर्यदेव, देवी भगवती, गणेश भगवान और भगवान शिव को समर्पित होंगे। उत्तरी भुजा में मां अन्नपूर्णा का मंदिर, जबकि दक्षिणी भुजा में हनुमान जी का मंदिर भी होगा। अयोध्या की विवादित भूमि से कौन सी ऐतिहासिक घटना जुड़ी है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी बाबरी मस्जिद का जो विध्वंस किया गया था साथियों सन उन्नीस सौ बानवे में। ठीक है, तो साथियों यह घटना जुड़ी हुई है। ayodhya ram mandir का भूमि पूजन एवं शिलान्यास कब किया गया? राइट आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी पाँच अगस्त सन 2020 को अयोध्या की जो ram mandir की भूमि है इसका पूजन एवं शिलान्यास किया गया था। अयोध्या विवाद फैसला फैसला बाद ram mandir शिलान्यास को कुल कितने दिन लगे? राइट आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए साथियों तीस साल आठ महीने सत्ताईस दिन का इसमें समय लगा है। अयोध्या किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर है option number C Uttar Pradesh में साथियों अयोध्या स्थित है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और यहाँ के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। रामलला की नई मूर्ति की ऊंचाई कितनी है? महत्वपूर्ण पॉइंट है, इस तरह के साथ रामलला की मूर्ति है। इसकी अगर ऊंचाई की बात करें तो इस मूर्ति की ऊंचाई है साथियों ऑप्शन नंबर बी इक्यावन इंच साथियों इस मूर्ति की ऊंचाई है। ठीक है, ये, ये मूर्ति है, आप देख लीजिएगा। ठीक है, ये रामलला की मूर्ति है। जयपुर के एक मूर्तिकार द्वारा तैयार की गई रामलला की इक्यावन इंच ऊंची मूर्ति उत्तर प्रदेश के अयोध्या पहुंच गई है। ram mandir का निर्माण काफ़ी जोरों शोरों से हो रहा है। ऐसे में लोग रामलला की मूर्ति देखने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा उत्सुक थे।
अयोध्या में 22 जनवरी 2024 को जलने वाली अनोखी अगरबत्ती कितने फीट लंबी है? महत्वपूर्ण पॉइंट है साथियों, इस मोमबत्ती की अगर, सॉरी, इस अगरबत्ती की अगर लंबाई की अगर हम बात करें तो इसकी लंबाई है 108 फीट। ठीक है, महत्वपूर्ण पॉइंट है। और ये कब जलाई जाएगी साथियों? 22 तारीख को जलाई जाएगी और लगभग 3 महीने तक साथियों जलती रहेगी। इस अगरबत्ती को बनाने में 3 से 4 महीने का वक्त लगा है। ये अगरबत्ती 45 दिनों तक प्रज्वलित होगी। साथ ही 15 से 20 किलोमीटर तक के एरिया में इसकी सुगंध जाएगी। अगरबत्ती का वजन 3500 किलोग्राम है। इसका निर्माण गुजरात में किया गया था। बाबर किस वंश का शासक था? महत्वपूर्ण पॉइंट है, बाबर किस वंश का शासक था? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी साथियों, मुगल वंश का शासक था। ठीक है, बाबर मुगल वंश का शासक था। बाबरी मस्जिद तोड़ी गई थी तब उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कल्याण सिंह साथियों उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। ठीक है, और उन्नीस सौ बानवे में साथियों बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया था। ayodhya ram mandir विवाद की सुनवाई कितने दिनों तक चली? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी साथियों, इसकी सुनवाई 40 दिन तक चली थी। महत्वपूर्ण पॉइंट है, नोट करेंगे सभी लोग। अयोध्या विवाद का फैसला सुनाने में शामिल जजों में न्यायाधीश रंजन गोगोई के अलावा 4 और कौन थे? महत्वपूर्ण पॉइंट है इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ई साथियों, उपरोक्त तो सभी। डॉक्टर वाई वाई एस चंद्रचूड़, न्यायाधीश शरद अरविंद बोबडे, न्यायाधीश अशोक भूषण और न्यायाधीश अब्दुल नजीर। ठीक है, ये साथियों रंजन गोगोई के अलावा 4 अन्य जस्टिस थे। ठीक है, टोटल मिलाकर कितने? 5 लोग थे। यहाँ पर आप इनकी फोटो देख पा रहे हैं। तो ये 5 लोग थे, इनके द्वारा ही साथियों ram mandir का फैसले का निर्माण किया गया था। बाबरी मस्जिद कब बनाई गई? राइट आंसर इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर सी 1528 ईस्वी में बाबरी मस्जिद का निर्माण किया गया था। अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए साथियों 9 नवंबर सन 2019 को साथियों अयोध्या विवाद में साथियों सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला सुनाया था। हाल ही में किस स्थान पर 4 लाख दिए जलाकर गिनीज बुक में नाम दर्ज कराया? राइट आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी अयोध्या में साथियों 4 लाख दिए जलाकर गिनीज बुक में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? राइट आंसर है option number B Yogi Adityanath. साथियों ये इनकी फोटो देख पा रहे हैं आप, ये उत्तर प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है? राइट आंसर है option number C Anandiben Patel. और यहाँ पर आपकी फोटो देख पा रहे हैं साथियों, ये उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं।
नंबर सत्ताईस है, सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अयोध्या की विवादित दो पॉइंट सात सात एकड़ जमीन पर मंदिर के लिए केंद्र सरकार को ट्रस्ट बनाने एवं मुस्लिमों को पाँच एकड़ भूमि मस्जिद निर्माण हेतु आवंटित करने का आदेश दिया था? राइट आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 142 के तहत। राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए। अयोध्या का परिवर्तित नाम क्या था? सही आंसर हो जाता है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए। साथियों, इस अयोध्या का परिवर्तित नाम की अगर बात करें तो इसका परिवर्तित नाम फैजाबाद था। वर्ष 2018 में उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने फैजाबाद जिले का नाम परिवर्तित कर अयोध्या कर दिया। अयोध्या का पौराणिक प्राचीन नाम साकेत भी कहा जाता है। विवादित भूमि पर निर्मित बाबरी मस्जिद का ढांचा कब तोड़ा गया? सही आंसर हो जाता है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को। महत्वपूर्ण पॉइंट है, आप नोट करेंगे। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद तोड़ी गई, उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? सही आंसर है इस प्रश्न का option number C, P V Narasimha Rao. महत्वपूर्ण पॉइंट है, आप सभी लोग इन पॉइंटों को स्टार बना करके नोट करिएगा क्योंकि ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो साथियों, वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और कितना स्कोर रहा आपका कमेंट करें। कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ अगली फिर नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।